सो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक और क्लास में। सो दोस्तों आज के इस क्लास में देखेंगे क्लास 12th history यानी कि इतिहास के क्वेश्चन पेपर जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। सो दोस्तों आप लोग भी अच्छी तरह से तैयारी करके बेहतर से बेहतर मार्क्स लाना चाहते हैं। आप लोग भी चाहते हैं कि फाइनल बोर्ड परीक्षा में एक भी प्रश्न नहीं छूटे, आपका जो रिजल्ट हो काफ़ी बेहतर काफ़ी अच्छा आए। तो वीडियो को स्किप मत करिए, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल होने वाला, इससे लास्ट तक बने रहे। सो दोस्तों इस पेपर में जितने भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न, कई बार बोर्ड परीक्षा में पूछे गए प्रश्न है, तो सही प्रश्न को आप लोग अच्छी तरह से याद कर ले। सो दोस्तों प्रश्न का आंसर आप सभी को पहले से पता है, प्रश्न पहले से याद है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप सभी को हर एक प्रश्न का आंसर कमेंट करना है, ताकि आपको भी पता चल सके कि आपका जो तैयारी वो कैसा तैयारी है। तो चलिए दोस्तों एक एक करके सारे ऑब्जेक्टिव प्रश्न को देखेंगे। इससे पहले आप लोग चैनल पे नए हो, चाहे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों सारे प्रश्न को अच्छी तरह से देखते हैं। सो दोस्तों आपको हम बता दें इससे पहले की वीडियो में 1 से लेके 42 तक प्रश्न का सोल्यूशन देख चुके हैं, जिसका लिंक हम आपको आई बटन के सामने दे देंगे, यहाँ पे आपको मिल जाएगा आई बटन, उस पर क्लिक करके आप लोग आसानी से देख सकते हैं। इस वीडियो हम 43 से शुरू करते हैं और अच्छी तरह से प्रॉपर देखेंगे, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहे और एक एक ऑब्जेक्टिव प्रश्न को याद कर ले। तो आपके स्क्रीन पे आपका प्रथम प्रश्न है, महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? सो दोस्तों आपसे बोर्ड परीक्षा में पूछ सकता है महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन घ, इसका राइट आंसर है 18 दिन तक चला। तो दोस्तों 43 का राइट आंसर ऑप्शन घ है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते 44 नंबर प्रश्न है, पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ था? आपसे बोर्ड परीक्षा में पूछ सकता है पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ था। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ख, इसका राइट आंसर है 1526 ईस्वी में हुआ था। तो 44 का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते 45 नंबर प्रश्न है, ताजमहल का निर्माण किसने करवाया? आपसे एग्जाम पूछ सकता है ताजमहल का निर्माण किसने करवाया। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन घ, इसका राइट आंसर है शाहजहां ने करवाया। तो 45 का राइट आंसर ऑप्शन घ है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं 46 नंबर प्रश्न है, वास्को डी गामा कब भारत पहुंचा? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है वास्को डी गामा कब भारत पहुंचा। आप सभी को आंसर पता है तो जरूर कमेंट करें, आप लोग समझ जाए कि हम टेस्ट दे रहे हैं उस तरह से आप सभी को आंसर कमेंट करना है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन को है 20 मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को जो कि वास्को डी गामा भारत पहुंचा। तो 46 का राइट आंसर ऑप्शन क है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं 47 नंबर प्रश्न है, अशोक किस वंश का शासक था? सो दोस्तों आपसे बोर्ड परीक्षा में पूछ सकता है अशोक किस वंश का शासक था।
इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ख, इसका राइट आंसर है मौर्य वंश का शासक था। तो सैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं अड़तालीस नंबर प्रश्न है, महाभारत की रचना किसने की? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है महाभारत की रचना किसने की। आपको बोर्ड परीक्षा में चार ऑप्शन को सही से पढ़ लेना है, उसके बाद ही आंसर गोला करना है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन घ है वेद व्यास ने की। तो दोस्तों अड़तालीस का राइट आंसर ऑप्शन घ है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते उनचास प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई। नीचे चार ऑप्शन दिया, इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ख है अठारह सौ पचासी ईस्वी में जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई। तो उनचास का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते पचास नंबर प्रश्न है, पूना समझौता किस वर्ष हुआ? आपसे एग्जाम पूछ सकता है पूना समझौता किस वर्ष हुआ। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन को, इसका राइट आंसर है 1932 ईस्वी में पूना समझौता हुआ। तो 50 का राइट आंसर ऑप्शन क है। सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दे ताकि और भी छात्र छात्राओं को हेल्प मिल सके। इससे पहले का वीडियो आप लोग नहीं देखे तो आपके सामने आई बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके और वीडियो देख सकते हैं। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं जो इक्यावन प्रश्न करा कि अर्थशास्त्र के लेखक कौन है। सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है अर्थशास्त्र के लेखक या रचनाकार कौन है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन घ, इसका राइट आंसर है कौटिल्य। तो दोस्तों इक्यावन का राइट आंसर ऑप्शन घ है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते बावन प्रश्न है, इब्न बतूता किस देश का निवासी था? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है इब्न बतूता किस देश का निवासी था। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ख, इसका राइट आंसर है मोरक्को देश का निवासी था। तो बावन का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते तिरपन प्रश्न है, 1920 में कौन सा आंदोलन हुआ? सो आप सभी को पता है तो जल्दी से कमेंट करें कि 1920 में कौन सा आंदोलन हुआ। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन ख है असहयोग आंदोलन हुआ। तिरपन का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते चौवन प्रश्न है, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है दिल्ली चलो का नारा किसने दिया। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ग है सुभाष चंद्र बोस ने दिया। या तो दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? तो सुभाष चंद्र बोस ने दिया। तो चौवन का राइट आंसर ऑप्शन घ है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते पचपन नंबर प्रश्न करा कि अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया? सो आप सभी को पता है कि अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया, तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट करें। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन क है बंगाल में लागू किया गया। पचपन का राइट आंसर ऑप्शन क। एक एक ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, इसलिए आप लोग सही प्रश्न को प्रॉपर याद कर लीजिए। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते छप्पन प्रश्न है, शेख मोहिउद्दीन चिश्ती की दरगाह स्थित है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है शेख मोहिउद्दीन चिश्ती की दरगाह स्थित है, कहाँ स्थित है? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ग, इसका राइट आंसर है अजमेर में स्थित है। तो छप्पन का राइट आंसर ऑप्शन ग है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते संतावन प्रश्न है, जालियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष हुआ? जल्दी से बताएं कि ये कि जालियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष हुआ था। जल्दी से सभी छात्र छात्राएं जल्दी से कमेंट करें कि इसका राइट आंसर क्या होगा, क्योंकि आप लोग क्लास टेंथ में ही पढ़ चुके हैं, जो भी स्टूडेंट पढ़े होंगे तो उनको पता ही होगा। जल्दी से बताएं कि इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन क है यहाँ पे 1919 ईस्वी में हुआ। तो दोस्तों संतावन का राइट आंसर ऑप्शन क है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं अंठानवे प्रश्न है, रामानंद के शिष्य कौन थे? रामानंद के शिष्य कौन थे? तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन ख, इसका राइट आंसर है कबीर। तो रामानंद के शिष्य कौन थे? तो कबीर। तो अंठावन का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं उनसठ नंबर प्रश्न है, यूरोप का समुद्रगुप्त कौन था? आपसे एग्जाम पूछ सकता है यूरोप का समुद्रगुप्त कौन था। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन ख, इसका राइट आंसर है नेपोलियन। यस, तो उनसठ का राइट आंसर ऑप्शन ख इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते साठ नंबर प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? आपसे एग्जाम पूछ सकता है स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे। तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन को इसका राइट आंसर है सी राजगोपालाचारी जी थे। तो साठ का राइट आंसर ऑप्शन को इसका करेक्ट आंसर है। सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे और साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि जो भी स्टूडेंट इस वर्ष एग्जाम देने वाले हैं उनको भी हेल्प मिल सके। आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं इकसठ नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसका आंसर भी आप सभी को पहले से पता होगा। यहाँ पे जो प्रश्न कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता में विशाल स्मारक अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? आपसे एग्जाम पूछ सकता है हड़प्पा सभ्यता में विशाल स्मारक अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ख है मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए। तो इकसठ का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते जो बासठ प्रश्न है, लोथल किस नदी किनारे स्थित है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है लोथल किस नदी किनारे स्थित है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ग, इसका राइट आंसर है भोगवा नदी किनारे स्थित है। बासठ का राइट आंसर ऑप्शन ग है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते तिरसठ नंबर प्रश्न है, इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका के लेखक कौन है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन ख, इसका राइट आंसर है मेगास्थनीज। और मेगास्थनीज कौन सी कंट्री के निवासी है? तो यूनान कंट्री के निवासी है। तो तिरसठ का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं चौसठ नंबर प्रश्न है, धम्म की शुरुआत किसने की थी? धम्म की शुरुआत किसने की थी? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ग है अशोक ने की थी। चौसठ का राइट आंसर ऑप्शन ग है। सो दोस्तों अगर आप लोग आज वीडियो देख रहे हैं तो सही प्रश्न को याद कर लीजिए और बहुत सारे छात्र छात्राएं होंगे जो कि कुछ दिन के बाद उनको वीडियो मिल रहा है तो भी आप लोग यह प्रश्न को याद ही कर ले। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते पैंसठ नंबर प्रश्न है, श्रीमद् भागवत गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए हैं? श्रीमद् भागवत गीता के महत्व पर किसने विचार यानी कि इसके बारे में व्यक्त किए हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ग है, इनमें से सभी हैं। तो ऑप्शन को है महात्मा गांधी, ऑप्शन को है विवेकानंद, ऑप्शन सी है बाल गंगाधर तिलक। ये सभी है जो कि श्रीमद् भागवत गीता के महत्व पर विचार व्यक्त किए हैं। तो पैंसठ का राइट आंसर ऑप्शन घ इनमें से सभी। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते छियासठ नंबर प्रश्न है, तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया? जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा कि तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया। तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन क है जो कि अकबर ने किया। और इस पर जो प्रतिबंध किसने लगाया तो जहांगीर ने लगाया। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते जो सड़सठ नंबर प्रश्न है कि अकबर ने टोडरमल को दीवाने ए अशरफ कब नियुक्त किया? तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन क है पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में जो कि नियुक्त किया। तो सड़सठ का राइट आंसर ऑप्शन क है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं अड़सठ नंबर प्रश्न है, फतेहपुर सीकरी को किसने राजधानी बनाया? अगर आपसे को आंसर पता है तो जल्दी से कमेंट करें कि फतेहपुर सीकरी को किसने राजधानी बनाया। तो अड़सठ का राइट आंसर ऑप्शन यहाँ पे ख इसका राइट आंसर अकबर ने जो कि राजधानी बनाया। तो अड़सठ का राइट आंसर ऑप्शन ख है। सो दोस्तों आपको हम बता दें बहुत सारे छात्र छात्राएं कमेंट करते थे कि सर आप लाइव क्यों नहीं आते हैं, सर आप लाइव क्यों नहीं आते हैं। तो आपको हम बता दें कि हमारे इधर का जो इंटरनेट है काफ़ी स्लो चलता है, इसके वजह से हम लाइव नहीं आ पाते हैं। कोशिश करेंगे कि लाइव आ सके, ठीक है। आप लोग इसलिए चैनल पे बने रहे, आप वीडियो के माध्यम से ही तैयारी अच्छी तरह से कर सकते हैं, ठीक है। कोशिश कर रहे हैं कि लाइव हम भी क्लास शुरू करें, ठीक है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो उनहत्तर प्रश्न है, अकबर ने दीन ए इलाही कब प्रारंभ किया? यस, तो अकबर ने दीन ए इलाही कब प्रारंभ किया? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ग है पंद्रह सौ उनासी ईस्वी में जो कि अकबर ने है दी-, दीन इलाही जो कि प्रारंभ यानी कि शुरुआत किया। तो उनहत्तर का राइट आंसर ऑप्शन ग इसका करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं जो सत्तर प्रश्न है, निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन क है चिश्ती सूफी सिलसिले से संबंधित है। तो सत्तर का राइट आंसर ऑप्शन क है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं इकहत्तर प्रश्न है, कॉर्नवालिस कोड बना, कॉर्नवालिस कोड बना कब बना? इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन ख है सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में बना। तो इकहत्तर का राइट आंसर ऑप्शन ख है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते हैं बहत्तर प्रश्न है, महलवारी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया? आपसे सभी को पता है इसका आंसर, तो जल्दी से कमेंट करिए कि महलवारी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया। नीचे चार ऑप्शन दिया, इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन को इसका राइट आंसर है जो कि मार्टिन वर्ड के द्वारा लागू किया गया। तो बहत्तर का राइट आंसर ऑप्शन क है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखते जो तिहत्तर प्रश्न कराए कि द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? आप लोग बताइए कि इसका राइट आंसर क्या हुआ कि द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक के राइटर रचनाकार कौन है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन घ है सेलिना जीटो। तो दोस्तों तिहत्तर का राइट आंसर ऑप्शन घ है। अगले प्रश्न यहाँ पे देखिए चौहत्तर प्रश्न है, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया? आपसे एग्जाम पूछ सकता है पुर्तगाली ने गोवा पर कब अधिकार किया। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ग है 1510 ईस्वी में जो कि अधिकार किया। ये सब प्रश्न आपके एग्जाम में आने का चांस है, इसलिए आप लोग किसी भी तरह याद कर लीजिए। आप जैसे भी याद कीजिए यह आपके ऊपर है, आप लोग की आप लोग लेकिन किसी भी तरह इसे याद कर लीजिए। अगले प्रश्न यहाँ पे देखिए जो पचहत्तर प्रश्न है, भारत में आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था? आपसे एग्जाम पूछ सकता है भारत में आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था। तो इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन गो है वास्को डिगामा। यस, तो भारत में आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था? तो वास्को डिगामा था। तो पचहत्तर का राइट आंसर ऑप्शन ग है। तो दोस्तों आपको बता दें इस क्लास में क्लास 12th history यानी कि इतिहास के क्वेश्चन पेपर में कुल यहाँ पे 33 प्रश्न थे। कितने प्रश्न थे? तो 33 प्रश्न थे, ठीक है। तो 33 प्रश्न में से पहले से आपको कितने प्रश्न याद थे नीचे कमेंट करिए। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी नीचे कमेंट करिए। उम्मीद करती है वीडियो आपको अच्छा लगा और पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे, साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि सभी स्टूडेंट को हेल्प मिल सके। आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ली ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। और सो दोस्तों आप लोग ये जरूर कमेंट करें कि आपको कौन से सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो चाहिए ताकि उसके ऊपर भी प्रॉपर वीडियो मिल सके। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।